नमस्कार दोस्तों, मैं डाक्टर कन्हियालाल मौर्या, मामालती होमियो आस्पिटल की तरफ से हमारे यूटूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत हैं दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे प्लेटलेट्स के बारे में प्लेटलेट्स कीजन कीन करनीशनों में हो सकता है और होमियो पैथ में कौन सी मेटसिन का हम यूज करें जिससे प्लेटलेट्स को पूरा कंपलीट क्योर करें दोस्तों सबसे पहले तो हमें ये पता करना होगा कि हमें हमारे सरीर में प्लेटलेट्स की मात्रा कम है कि नहीं उसके लिए एक जाँच होती है जो CBC के नाम से जानी जाती है CBC जाँच करवाने से पता चल जाता है कि हमारे सरीर में प्लेटलेट्स की मात्रा कितनी है डेवू बुखार आने से ही प्लेटलेट्स कम नहीं होता है प्लेटलेट्स बाड़ी में कम होने के कई रीजन है अगर हमारे सरीर से कहीं से भी बलड अगर अधिपता में निकल जा तो भी हमें प्लेटलेट्स की घटने के प्राबलम हो सकती है चोट लगने से बुखार कोई भी बुखार आए तो भी प्लेट लेट्स हमारे बाड़ी में कम हो सकता है इसके कमी होने से बाड़ी में सुस्ती, कमजोरी, बुखार का आना, आलस सिपन, नीद का सही से ना आना ये लक्षण है उसके और हमें उपचार के लिए होमियोपैत में कौन सी मेटसीन का हम यूज करें जिससे हमारा प्लेट्स पूरा कमप्लीट क्योर हो जाए तो दोस्तों सबसे पहले तो हम ध्यान रखें कि जब हम प्लेट्स जाच करवाते हैं और उसकी मात्रा डेढ़ लाग से नीचे हो जाती है तो सुबा के समय जगें और दो चम्माच पपीते की पत्ती को पीस करके पीले पहला चीर दूसरा चीर बकडी का दूध धाई सो एमेल सुबा धाई सो एमेल साम को ले और उसके बाद हमियोपैत की मेटसीन कोरिका पपाया जो की पपीते से ही बनी होती है पंद्रा पंद्रा बुन तीन बार पानी में मिक्स करके रेगुलर लें साथ दिन तक उसके बार टाइन इस्पोरा क्यू पावर पंद्रा पंद्रा बुन तीन बार पानी में मिक्स करके साथ दिन तक यूज करें और अगर यूज करने के बाद भी हमारे सरीर में अगर पेन य इसके साथ में यूपेटेरियम परफूलेटम, दो सो पाउर की मैटसीन लेकर के तीन तीन बुन तीन बार, अगर दर्द बहुत अधिक है तो पांच पांच बुन तीन बार यूज करेंगे, जिससे हमारे सरीर के दर्द भी ठीक हो जाएंगे, और इन तीनों मैटसीनों को हम कोरिका पपाया क्यू पाउर, टाइनिस्पोरा क्यू पाउर और यूपेटेरियम परफूलेटम दो सो पाउर, इन मैटसीन को होमियोपैट के इस्टोर से आप ला सकते हैं और यूज करके एकदम कंप्लीट क्योर हो सकते हैं